मुंबई एरपोर्ट के कस्टम विभाग को बड़ी काम्यावी हाथ लगी है बता दे कि कस्टम विभाग ने 11 और 12 अक्टूबर को करीब 7.87 करोड रूपे कीमत का 15 किलो सोना और 22 लाख रूपे विदेशी मुद्राप को जब्त किया है मुंबई एरपोर्ट कस्टम ने बताया है कि इस मामले में कुल साथ लोगों को गिरफतार किया जा चुका है कस्टम विभाग अधिकारियों को गुप्त सूत्रों से जानकारे मिली थी कि दुबई से आने वाली इमिरेट फ्लाइट संख्या EK500 से एक भारतिये नागरी 9.895 कि इसकी अंतराष्टी बाजार में कीमत 5.20 करोड रुपए है इसके बाद कस्टम विभाग ने उसे हिरासत में ले लिया चौकाने वाली बास दिया है कि यह सोना विशेश रूप से बनाए गए एक चेस्ट बिल्ट में मिले जिसमें 9 पॉकेट बनाए गए थे वो चेस्ट औ नागरिक को दुबई अर्पोर्ट पर दो सुडेन के नागरिकों ने दिया था उन्हें भी कस्टम विभाग के अधिकारियों ने पकड़ लिया है कस्टम विभाग ने एक विदेशी नागरिक को भी मुंबई अर्पोर्ट से गिरफतार किया है यह नागरिक सुडेन देश अपने शरीर के अंदर छुपाया हुआ था कस्टम विभाग के अधिकारियों ने विदेशी मुद्रा के साथ भी कई आरोपियों को गिरफतार किया है सुद्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कस्टम विभाग ने स्पाइस जेट से दुबई से मुंबई आए एक भारतिय न किस्टम विभाग ने एक और दुबई से भारत आए एक भारतिय नागरिक को 45,000 दिरहम के साथ गिरफतार किया है इसकी भारतिय मुद्रा में की मतलग भग 10 लाग होंगे या रोपी स्पाइस जेट विबान से भारत आया था